क्वेश्चन में हमें दे रखा है a cubical box has each edge 10 centimetre and another cuboidal box is 12.5 centimetre long, 10 centimetre wide and 8 centimetre high. तो दोनों चीज़ें हम यहाँ पर बना लेते हैं पहले जो हमें दे रखा है। एक क्यूबिकल बॉक्स है कुछ ऐसे, जिसका साइड आपको दे रखा है 10 सेंटीमीटर, और यहीं पर एक क्यूबॉइडल बॉक्स भी दे रखा है कुछ इस तरीके का, जिसका आपको डायमेंशंस दे रखा है लेंथ 12.5 और वाइड दे रखा है 10 और हाइट दे रखी है 8। ठीक है, तो इसको अगर मैं स्मॉल ए मान लूँ और इसको हम एल मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं एच, ये सभी सेंटीमीटर में है। क्वेश्चन देखिए क्या है, फर्स्ट है which box has the greater lateral surface area and by how much. तो इसके लिए आपको वन बाय वन मतलब सेपरेटली दोनों का क्या करना पड़ेगा, लेटरल surface area निकालना पड़ेगा। तो lateral surface area of cube क्या होता है, फोर इंटू फेस का स्क्वायर, फेस का एरिया यानी कि साइड का स्क्वायर, तो फोर इंटू टेन का स्क्वायर यानी फोर इंटू टेन का स्क्वायर कितना होगा हंड्रेड, और ये आ जाएगा फोर हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद अगर हमें लेटरल surface area निकालना है ऑफ क्यूबॉइड, ये आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। ठीक है, अगर फॉर्मूला याद नहीं है, देखिए अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तब क्या करें, तब आपको पता होना चाहिए जो वर्टिकल वॉल होती है ना, इसको बोलते हैं लेटरल surface area. तो देखो इस वाली वॉल, इस वाली वॉल और इस वाली वॉल का जो एरिया है, ये सभी के एरिया क्या करते हैं आपस में ऐड कर देते हैं। ये सभी एरिया अगर आप ऐड कर दोगे तो आपके पास लेटरल surface area आ जाएगा, या फिर डायरेक्ट फॉर्मूला अगर याद हो आपको two B H plus H L. ठीक है, तो टू इंटू बी, बी का वैल्यू अपने पास है टेन, एच का वैल्यू है एट प्लस एच, एच का वैल्यू एट है और एल का वैल्यू कितना है ट्वेल्व पॉइंट फाइव। ठीक है, तो यह जाएगा two into eighty plus eight का मल्टीप्लाई कर लीजिए, एट फाइव फाइव ज़ा फोर्टी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन फोर ट्वेंटी टू, एट वन ज़ा एट और वन टू, वन पॉइंट के बाद डेसिमल लग जाएगा, तो जाएगा हंड्रेड इंटू एटी, hundred into hundred plus eighty कितना वन हंड्रेड एटी, सो यह आ जाएगा थर्टी सिक्स। ठीक है, यानी कि three six zero centimetre square. तो जो क्यूब है उसका लेटरल surface area फोर हंड्रेड और जो क्यूबॉइड है उसका कितना आया है थ्री सिक्सटी। तो जो आपको बताना था क्या, देखो which box has the greater lateral surface area, तो यहाँ पे आपको पता लग गया क्यूब के पास ज़्यादा surface area है एंड बाय हाउ मच. तो डिफरेंस निकालने के लिए lateral surface area of cube, क्योंकि आपसे पूछा है क्वेश्चन में किसका कितना ज़्यादा है, तो कितना ज़्यादा के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्यूब के एरिया से क्यूबॉइड का एरिया माइनस करना पड़ेगा, lateral surface area of cuboid.
ठीक है, तो ये आ जाएगा four hundred minus three sixty, तो कितना आ जाएगा फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, दूसरा पार्ट क्या है इस क्वेश्चन का, which box has the smaller total surface area and by how much. तो अब आपको फिर टोटल surface area भी निकालना होगा। तो पहले हम क्या कर लेते हैं, सेकंड पार्ट में हमें निकालना है total surface area of cube. क्या फॉर्मूला होता है बच्चों, six A square, six into side का स्क्वायर। साइड कितना है टेन सेंटीमीटर, साइड कितना है टेन सेंटीमीटर, तो टेन का स्क्वायर, टेन का स्क्वायर मतलब हंड्रेड, तो ये आ जाएगा सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ऐसे ही आपको निकालना है total surface area of cuboid. ठीक है, याद है आपको फॉर्मूला क्या, two into L B plus B H plus H L. ठीक है, वैल्यूज रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। एल का वैल्यू कितना दे रखा है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, बी का वैल्यू कितना है टेन, प्लस बी का वैल्यू टेन, एच का वैल्यू एट है, एच का वैल्यू फिर से एट इंटू एल का वैल्यू कितना है ट्वेल्व पॉइंट फाइव। ठीक है, तो हो जाएगा two into one twenty five plus eighty plus, ये हमने अभी ऑलरेडी कैलकुलेशन किया था, कितना आया था हंड्रेड, हंड्रेड। ठीक है, तो आ जाएगा two into one eighty plus one twenty five, तो कितना आ जाएगा one eighty plus one twenty five, one twenty five plus one eighty five zero three, कितना थ्री जीरो फाइव, तो ये कितना आ जाएगा six hundred ten centimetre square. तो टोटल surface area क्यूबॉइड का ज़्यादा है, ठीक है, और जो लेटरल surface area था वो क्यूब का ज़्यादा था, और कितना ज़्यादा था, अब यहाँ पे आपको क्वांटिटी निकालनी है कि कितना ज़्यादा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, total surface area of cuboid minus total surface area of cube. ठीक है, तो total surface area of cuboid कितना है six one zero minus total surface area of cube कितना आया है सिक्स हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा टेन सेंटीमीटर। ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.